A B P S news.
एक बड़ी खबर आ रही है मेरठ के बड़ौत से, जहां पर किसान की मौत हो गई है। जी हां, धरने पर बैठे किसान की अचानक तबीयत बिगड़ी और उसकी धरने स्थल पर ही मौत हो गई, जिसके बाद किसानों में खासा रोष व्याप्त है। जहां किसानों के उत्थान को लेकर गन्ना मूल्य, बिजली के बिलों में बढ़ोतरी और छूट के साथ साथ गन्ना किसानों के हित में बहुत सारे कार्य करने का सरकारें दावा करती हैं, तो वहीं किसान अपनी मांगों को लेकर यहां धरने पर बैठे थे। उन लोगों की जिनमें से कुछ लोगों की तबीयत बिगड़ी और एक किसान उदयवीर सिंह की अचानक मौत हो गई, जिसके बाद किसान आक्रोशित हो गए हैं। आश्वासन देकर केंद्र व राज्य की भाजपा सरकार अब किसानों की ओर से अपना मुंह मोड़े हुए नजर आ रही है। ऐसा ही एक मामला यहां मेरठ की बड़ौत तहसील में सामने आया है, जहां बिजली के बिल के मूल्य में वृद्धि, गन्ना मूल्य का भुगतान करने के साथ साथ अन्य मांगों को लेकर छह दिनों से बड़ौत तहसील परिसर में धरने पर कुछ किसान बैठे हुए थे, जिनमें से कुछ लोगों की तबीयत बिगड़ी और एक किसान उदयवीर सिंह की यहां मौत हो गई है, जिसके बाद तमाम किसानों में रोष व्याप्त है। तो वहीं किसानों का कहना है कि धरना और अब समाप्त नहीं होगा जब तक गन्ने का बकाया भुगतान नहीं हो जाता और साथ साथ बिजली के बिलों में हो रही धांधली को रोका नहीं जाएगा, तब तक धरना ऐसे ही जारी रहेगा। हमारे साथी किसान की शहादत बेकार नहीं जाने दी जाएगी। अब सरकार से दो दो हाथ करने के लिए भी तैयार हैं। किसानों का कहना है कि अब वो सरकार से आर पार की लड़ाई लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। धरने पर बैठे किसान उधर किसी भी अधिकारी के मौके पर ना पहुंचने से भी खासे नाराज नजर आ रहे हैं। तो ये बड़ी खबर मेरठ के बड़ौत तहसील से है, जहां पर धरना स्थल पर बैठे हुए एक किसान की मौके पर ही मौत हो गई। उच्चाधिकारियों के ना पहुंचने की वजह से किसानों में गुस्सा पना।